चलिए आज की हमारे जो टॉपिक है वह रहेगा आपका हिटोर्फ थेवरेटिकल डिवाइस एंड हिटोर्फ रूल तो सबसे पहले समझते हैं कि हिटोर्फ थेवरेटिकल डिवाइस क्या होता है गांट के होगे और क्या था फरच क्या हुआ है और क्या था लेक्त Parlament रहन वर कर दीवाइट कर देगा। इसपोस वोल ने या पर यह अब है तो एक लेपकंपाक्म में यह का च कहते हैं और दूसा मिडल कंपार्टमेंट है इसको चलो M ही दिख लो मिडिल कंपार्टमेंट और ये दूसा तीसा कौन सा कैथोडिक में तो, कंपार्मिंट में टी एक हुपाइड से एक एलेक्सपा बाने में आम आमसे के बातरी चाहने के चांपूरिक से कंपारिण नुस्क्तार था॥ कमःडिंट में आपने शिपलाई कर दिय काथ पहरी कंडिशन है के टाइन एनाइन लग के टाइन एनाइनके के टाइन यां तिक कोस्ट परे मारे पास वहा इलेक्तोई ज्रोजिशन में थाक्षान में प्लस मारे मैंन needing ď अ ठीक होगे, सब्सक्राइब हमारे पास कहता गया, एनोडिक कमपार्टमेंट में 6 चायनchod चायनियन उच स्टायनीकल ऑगे माँगे में 6C9 का एक था ठीक कमपार्टमेंट में क्यों रखते हैं?, इस चायन डिए परकत कट शूआत हैं, तक और पर आपका समें, सब्सक्राइब काछा कनंट साउप होगें अधीयोग के शूआत हैं तो उनित टाइम इंटर्वल में स्पोज कोई भी केटाइम कहा से एनोडिक कमपार्टमेंट से कैथोडिक कमपार्टमेंट की ओर को यह कोई भी अनाइम पैयर्ण कअ आठोडेक कंपार्ट्मेंट क्योंको फाल और रहे हतुन है जितना दर्ट्स और High तो आपकाऊसस दोच मोब करेहां तो यह बने भी सिच्वेशन चार तो अपनी जगा भने रहेंगे तो यहां से कोई भी आयन नहीं कर रहा है यह हुआ हैं कि और दोबड़ी जो वहां से किदर मुग थाम किया हुआ है। यहां से केटाइन वहां गए तो छे अपनी जगह बने होया है शिक्स पेर दो इधर से मूप की वाले यह दो केटाइन तो यहां पर भी दो अनाइन बढ़ जाएगा तो अनाइन को कौन जी जगह है अनोड तो यह यहां आपका क्या करें गए है अनोड पर जाएगे डिस्चार्जल करेगा और केटाइन यहां कैटोड पर डिस्चार्जल करेगा तो इसका मुझब यह दी आपका अनोडिक कमपार्टमेंट से दो केटाइन आपका कैटोडिक कमपार्टमेंट की और को मूब्मेंट कर रहा है और सेम टाइम इंटर्वल में कोई भी एनाइन आपका cathodic compartment से एनोडिक compartment के और को मूब नहीं करना है तो आपको एक observation दिख रहा है कि आपका discharge of iron at the electrodes in both the compartment being safe दिख रहा है जब भी केवल कटाइन यह कटाइन यहां सा वहां मूब किया ते रेखें दोनुद इलेक्टोट्स पे एक्वल दो आइन यहां यहां भी discharge करता है एन आइन तो दो केटाइन महाबर भी discharge करता है यहां इतना दिख रहा है लेकिन आपको एक सीज दिख रहे है यहां पर कि आपका जो एनोडिक कंपार्टमेंट उसका कंसंटर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्ट क्यों दो केटाइन का स्पीड हाई है तब वह आपके क्या है दो केटाइन की स्पीड बहुत स्लोगी तो आपके यहां से यहां पर हम जाने कि दो केटाइन दूमें न्हीं करना यहां से वहां और जो एंदा इन बहुत आइन्स का अपोजित चाल में पारिया compressive χρη्च पर स्पीड करने की स्पीड होँ क्यों कि क्याELLE हूँ तो यहां दो करते है यहां है को यह सम्झे है चार पेर तो अपने बने लगए किकि दो क्या को दो और यह देखार कुछ वहां से डिया गटार क्यों वहां से यहां पो अदिस नहीं रखने यहां प्लस माइनस, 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 चार तो अपने लिगा बने रहेगा, अब दो एनाइन यहां से यहां मूप किया हुगा है, तो दो उसके मतले आपके क्या है, दो केटाइन तो अन्पियर्ड हैं तो चार ड़र यह यह कोग ए आपको इंद से अखिट वैलन्स नहीं होगा तो आपका अनीं यह को वह यह जऑ सन्केल पर रغड़क करें धिशाज करें कि यह ऑ τα न केलग्स करें है। यह यह आंद सार्गmental पाल यह तो यहां से मूग किये तो डिश्चार्ज दोनु जोगे क्या हो आपका सेम और इसका मतलब इसका मतलब सेम है और से कैथोर्टी हो जाने का इस स्पीड सेम होगा तभी तो आपका युनिट टार्म इंटर्टों दो इधर से इधर मूब करें तो उस समय कंसर्टेशन फॉल दोनु कंपार्टमेंट का सेम होगा और इस डिश्चार्जल ऑफ आइंस एट इलेक्टोट्स भी आपका क्या होगा सेम होगा तीसा चोथा कंदिशन दो केटाइन चले हम दो दी मानते है एक केटाइन ठीक है और दो एनाइन मूब करें यहां से एक केटाइन उधर मूब किया तो क्यों आपका पांच पिर तो अपने लिगा रहेंगे न है प्लस माइन stall मंटै सैंक माइन प्लस माइन तो एक कीयात अ तो क्या हुआ दो और नेगलिक है यह हो गया है तो तीन यहां बच गया है यह है विडिल कंपार्टमेंट में पर्दर कोई चेंज नहीं आएगा यह और कर यहां से दो थो यहां से दो क्या है दो किपार्ट बच दो यहां कि तो तो यहां यह कॉन सी situation है इस सपीड औ ओफ आयं की सपीड कम है यह केस था है सेम b हुसी आई मुघ कर रहा है है शोलय म्ह Ein नहीं कर रहे है और इसका वई नहीं की घरो है शनग सकेड सबस्केट यह इसका रिख सब्सक्राइए है एक significant जोगी होगा ठीक है उपपर वारे में दोनों की speed 0 है तो दोनों मज़े कोई भी आयन move नहीं किया तो हम हर type भी conditions को create किये हैं इस diagram के अदर दिया है तो इस चार cases के experiment को हिट और theoretical device के experiment करता है और इन experiment से क्या conclusion आपको दिख रहा है कुस पार पर आते हैं तो यह कहता है कि आपका rule no.1 बिल्कुल rule को कुछ रखना नहीं है जो दिख रहा है वही बोलना है ठीक नहीं देखें पहला rule कहता है whatever be there number of ions moving from anodic to cathodic or cathodic to anodic compartment in the unit time interval एक certain time interval या unit time interval में anod से cathode की और जाने वाले ketion का number या cathode से anod की और को जाने वाले anion का number कुछ भी हो जैसे एक बार कि बार दो याइन move कर रहे थे एक बार यहां से दो वहां से भी 2 move किये थे एक बार यहां से एक ही move कर रहे वहां से दो move कर रहे है अलग एक situation है ना है तो यह कहते है कि आपका anod से cathode की और या cathode से anod की और move करने वाले हो आइन का number equal हो और unequal हो या एक ही side से आइन move कर रहे हो ठीक ना कुछ भी हो लेकिन discharger of ions at both sorry at the electrodes in both the compartments will be always same ठीक है sentence को समझेगा रूबल को समझेगा whatever be there number of ion moving from anode to cathode sorry anodic to cathodic or cathodic to anodic compartment always number of ion discharging at the electrodes in both compartments will be always same दो यहां भूग कया डिस्चार्ज के तो दो आभी किये चार पी चार जाभी किये तो यहां भी किये तो यहां भी किये तो यहां भी किये discharge हो नहीं हो रहे है यहां से आइन दो यहां से एक ही गया यह दोनु साइब से बराबर ion move किये यह एक ही दूसरे जाइचा मूवेंट नहीं हुआ कुछ भी हो लेकिन डिस्चार्ज लओ आइन एट डाइलक्टोड इन बोड़ दे कमपार्टमेंट विल बी वालवेज सेव यह फॉस्ट इस्तेटमेंट है आपका है पहला रूल भी केता है रूल नमबर सेकंड दूसरा रूल का केता इस कंडिशन में ना बोड़ दो केटाइंट मूव किये तो डिस्चार जाल तो आपका एक्वली है लेकिन पर आपका यहां दो इलेक्ट्रो लाइट कम हो गये एक्टर से सुलुशन से चारी प्यर बचना और यहां कितने प्यर हैं पूरे के पूरे च्छ हैं इसका मतलब य यहां इस वाले में आपका क्या है दो यहां से आएंट वहां गये तो वहां से यहां बे दुनुशन पराबर आएंट मूव किये हैं तो आपके क्या है चार बचे यहां भी चारी बचे यहां अनिक्कॉल था तो अनिक्कॉल बचा हो गया तो इससे कंक्लूजन आतक भी आप किसी भी kompartment से opposite compartment की और को, मूब करने वाले ions की speed जटनी ज़ादा होगी उस particular compartment में concentration fall भी उठना ही ज़ादा है जैसे यहां से 1 AMech गया ज़से पीड कुछ में यहां से एक या यहां एक certain time interval में दो एनाइन इधर को मूब कर जा रहे हैं लेकिन एक ही कटाइन वहां मूब कर पार रहे हैं तो इसका मतलब एनाइन की speed ज्यादा है तो cathodic compartment में concentration fall भी तो ज्यादा आ रहे हैं इसका मतलब की speed कम है तो इसका मतलब यहां concentration fall भी आपका कम है पांच बचे हैं एक ही मूब किया वादा तो एक रहे हैं तो यह कहते हैं आपका किसी भी कमपार्टमेंट से अपूजित कमपार्टमेंट की ओर को मूब करने वाले आएन की speed जितनी ज्यादा उस पर्टिकलर कमपार्टमेंट में concentration fall भी उट नहीं ज्यादा तो यहां सा आपका एक स्टेट्मेंट मनें यह आपका एक फॉर्मुला बना सकते हैं decrease in the concentration of anodic compartment is proportional to speed of cation moving from anodic to cathodic compartment ठीक है समझे नहीं decrease in the concentration of anodic compartment anodic compartment का concentration कितना decrease हो किसे डिपेंड करेंगा जो cation यहां से वहां को move करें उनकी speed ठीक है तो इसे तब मैं लिगाए speed of cation moving from anodic to cathodic compartment ठीक है सिमिलर लिगा हो decrease in concentration of cathodic compartment किसके प्रपोस्टन होगा यहां से जो character anion इधर को move कर रहे हैं उनकी speed के ठीक होगा ना तो यहां यहां से एक formula यह मिल्या है का आपका रहे हो यह होगा decrease in concentration of anodic on that compartment upon decrease in concentration of cathodic compartment equal to uc upon mua uka speed speed of cation upon speed of anode एकश्परिमेंट से में चार एकश्परिमेंट से आपके दो कॉल्कूरेजन्स आते हैं जनको हम अगया पहता है पहला कन्दुजिन क्या था वोटेबर भी तब आई जो तो तो कैठोडिक टू एल्जेन के तो अनोडिक तो कमपाटमेंट वेज इस्चार्जर अफ आइन एड बोथ था एलेक्डोड इन बोथ था कमपाटमेंट वी से पहला रूल दूसरा रूल कैता है कि कि इसी भी पर्टिकलर एक्ट्रोड का डिप्रीज इन कंसें डिप्रीज उस कंपार्ट्मेंट से मूप करने वाले आएंगे स्पीड लिगा वो डिरेक्ली प्रफोस्ट नहों बडे तो वहां से तब जागे लिए फॉर्ट बलाग का जनरेट हो बडे इतनी बात मेरे गाल से